लोकसबा चुनाओ 2019 के साथवे चरण के लिए आज वोट डाले जा रहे हैं इस चरण में उत्रप्रदेश और पश्चिम बंगाल सहेथ 8 राज्यों की 69 लोकसबा सीटों पर मददान चल रहा है पिछले चरण के चुनाओं में 484 सीटों पर मददान संपन हो चुका है और साथवे चरण में पंजाब और उत्रप्रदेश की 13-13, बिहार और मद्रप्रदेश की 8-8, पश्चिम बंगाल की 9, हिमाचल प्रदेश की 4 और साथी जारकंड की 3 और चंडीगर सीट पर मद्दान चल रहा है, संसदी सीटों के कई बूथो और दो विदानसबा क्षेत्रों में भी पुने मत्दान हो रहा है इन सीटों में केरल के कनूर और कासरगोड, तमिनलाडू के धर्मपूरी, थेनी, तिरुवल्लूर, कुडुलोर और इरोड हर्याना के फरीदाबाद, उतरप्रदेश का आजमगड, पश्चिम बंगाल का बांकुरा, आंधरप्रदेश का चितूर, संसदी और चंदगीरी विधानसबा, क्शेत्र और ओरिसा, जिले के 34 विधानसबा प्रखंडों में हो रहा है, तमिनलाडू में 4 विधानसबा सीटों पर करनाटक में 2 और पंजी विधानसबा सीट पर उपचुनाओ के लिए मतदान हो रहा है, आपको बतादे कि आज कहीं दिगजों की किस्मत EVM में कैद हो जाएगी पश्चिम बंगाल की भी 9 पर मदान हो रहा है हिमाचल पुदेश की बात करें तो यहां की भी 4 सीटों पर वोटिंग लगतार जारी है जारकन की तीन और चंडीगड की भी सीट पर मदान हो रहा है संसदीय सीटों के कहीं बूतों और दो विदान सबक शेत्रों में भी पुने मतदान हो रहा है और इस आखरी चरण के मतदान में कई दिगजों की प्रतिष्टा भियाजदाओ पर है आपको बता दे कि सात्वे और आखरी चरण का मतदान आज सुबह से ही जारी है और आठ राज्यों की 69 लोकसवा सीटों पर मतदान हो रहा है पिछले छे चरण के चुनाओं में 484 सीटों पर मतदान संपन हो चुका है सात्वे चरण में पंजाब और उत्रप्रदेश की 13-13 और बिहार और मद्रप्रदेश की 88 सीटों पर भी वोटिंग हो रही है साथी पश्चिम मंगाल की 9 सीटों पर भी यहां मतदान हो रहा है हिमाचल पुदेश की बात करे तो यहां भी चार सीटों पर मददान हो रहा है जारकन की तीन चंडीगर्ड की एक सीट पर भी मददान जारी है और इन संसदिय सीटों के अलावा दो विदान सबक शेत्रों में भी पुने मददान हो रहा है क्या है